Hello friends, my Android YouTube channel में आप सभी का तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों, अभी Marshmallow जो यूज़ करते हैं उनको एक प्रॉब्लम फेस आ रही है, वो मैं आपको बताता हूँ किस तरह की प्रॉब्लम है। हम जैसे कोई फ़ोटोज़ या वॉइस रिकॉर्डिंग भेजना चाहते हैं तो हमें इस तरह से इंटरफेस आता है, हम कंटिन्यू करते हैं तो उसके बाद इसको अलाउ देना होता है, अलाउ देते हैं तो इस तरह से screen overlay detected का ऑप्शन आ जाता है। ये हमको एक प्रॉब्लम आ रही है जो आप में से इसको अक्सर लोग फेस कर रहे होंगे। हम यहाँ से जैसे इसको सेट करना चाहते हैं तो ओपन सेटिंग में चले जाते हैं और यहाँ पर इसको सॉल्व करना चाहते हैं तो सॉल्व नहीं होता है। मैं आपको बताता हूँ। जैसे हम लास्ट में व्हाट्सअप में चले जाते हैं, देखिए ये रहा व्हाट्सअप, तो यहाँ पर हम इसको राइट नहीं कर पा रहे हैं। आप देख सकते हैं ये प्रॉब्लम अक्सर हमारे मोबाइल के अंदर जो Marshmallow यूज़ कर रहे हैं उनको आ रही है। तो इसको किस तरह से सॉल्व किया जाए, तो बिल्कुल आसान है। आपको यहाँ पहले सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग के अंदर आप चले जाइए ऐप्स के अंदर, एप्लीकेशन के अंदर। एप्लीकेशन में आप एप्लीकेशन मैनेजर में चले जाइए। यहाँ पर आप मोर पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आपको सेकंड नंबर पर apps that can appear on tab, इस पर आपको क्लिक करना है। आप जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर जितने भी आपको चालू दिखाई दे रहे हैं आप सबको बंद कर दीजिए, जितने भी हों सारे के सारे यहाँ से आप बंद कर दीजिए। आप देख सकते हैं कि मैंने सारे यहाँ से बंद कर दिए हैं। अब सारे बंद करने के बाद आप बैक चले जाइए और यहाँ पर आपको जो एप्लीकेशन सारे जो अपने होते हैं एप्लीकेशन मैनेजर के अंदर, यहाँ से हम व्हाट्सएप में चले जाएंगे या जिस एप्लीकेशन में आपको एरर आता है उसमें आप चले जाइए। जैसे कि हमें व्हाट्सएप में आ रहा है तो यहाँ पर चले जाते हैं। यहाँ पर आपको परमिशन का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आप ओके कीजिए और यहाँ से सारे जो भी हैं वो चालू कर दीजिए। यहाँ से मैंने सब चालू कर दिया। इस तरह से जितने भी एप्लीकेशन हो आप सब में से परमिशन दे दीजिए, क्योंकि हम जब मोर में जाकर यहाँ सेकंड नंबर ऑप्शन जो ऐप that can का ऑप्शन मिलता है इसमें जाकर जैसे इसको बंद कर देते हैं तो फिर उसका भी एक प्रॉब्लम हमको आता है। मैं आपको बताता हूँ। चलिए, ये हमने सेटिंग कर ली फिलहाल व्हाट्सअप की। तो अब मैं व्हाट्सअप से कोई भी चीज़ भेजना चाहूँगा तो आसानी के साथ भेज सकूँगा। देखिए आप देख सकते हैं अब कोई भी मुझे कोई परमिशन वगैरह का नहीं पूछ रहा है। तो ये प्रॉब्लम तो सॉल्व हो गया। अब एक नया प्रॉब्लम क्या आ जाता है कि हम जो मोर में जाकर सेटिंग किए हैं उसकी वजह से हम कुछ एप्लीकेशनों को चालू करते हैं तो ये ऑटोमेटिकली स्टॉप हो जाता है, तो ये भी प्रॉब्लम आता है। तो आपको करना क्या है कि वापस आप सेटिंग में चले जाइए, सेटिंग के अंदर आप एप्लीकेशन में चले जाइए और फिर मैनेजर में, एप्लीकेशन मैनेजर के अंदर जितने भी एप्लीकेशन है इन सबको आप पहले अलाउ दे दीजिए। जिस जिस में भी अलाउ ना हो आप सब में से इन सबको परमिशन दे दीजिए। जैसे कि अभी यहाँ इसको ये अलाउ नहीं है, मैंने सब परमिशन दे दी। इस तरह से जितने भी एप्लीकेशन है एक बार सबको आप परमिशन दे दीजिए। उसके बाद आप मोर में चले जाइए और मोर में जाने के बाद app that can appear on top इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ से जिस जिस एप्लीकेशन जो नहीं चल रहे हैं उसको चालू वापस कर दीजिए। जैसे कि मैंने ए जेड रिकॉर्डर को चालू कर दिया। अब मैं जैसे ही ए जेड रिकॉर्डर को चालू करूँगा तो ये चालू हो जाता है, आप देख सकते हैं।
अब व्हाट्सएप में भी जो प्रॉब्लम था वो भी यहाँ सॉल्व हो चुका है। देखिए, आप देख सकते हैं किसी भी तरह का हमको एरर नहीं आ रहा है। तो इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और हमारे चैनल को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और किसी भी तरह का कोई सवाल या सजेशन हो तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए और दूसरे नए वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।